हेलो फ्रेंड्स, ये जो कार आप देख रहे हैं ये है हमारी Hyundai की alcazar का signature मॉडल। alcazar में तीन वेरिएंट आते हैं, प्रेस्टीज, प्लेटिनम और signature. Signature सबसे Top Model है। अगर आप बात करें फुली लोडेड है। आगे Hyundai का ऐसे लोगो आता है, नीचे एक 360 डिग्री कैमरा आता है, आगे एक बड़ी सी ग्रिल आती है जो एग्जैक्ट क्रोम नहीं कहेंगे इसको, थोड़ा स्मोकी कलर या ब्लैकिश क्रोम कह सकते हैं, जो आगे से काफ़ी अच्छा अपना एक लुक देती है। आगे हमारे सेंसर लगे हुए इंडिकेटर हैं, नीचे हमारी फॉग लैम्प है, प्लस ऊपर हमारी जो ये थ्री लाइट सेटअप के साथ एलईडी डे रनिंग लाइट दी हुई है, तो आगे से एक जो कार को थोड़ा सा बोल्ड लुक देती है। अगर हम बात करें इसके टायर प्रोफाइल की तो 18 इंच के टायर इस पर काफ़ी सूट करते हैं। मतलब एक नया डिज़ाइन आया था अपोलो के टायर जो कंपनी फिट करके देती है, वो इस कार को काफ़ी मैसिव लुक देती है। ऊपर क्लैडिंग दी हुई है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके का यहाँ पे अंदर एंटर करने के लिए कंपनी फिटेड हमारा डोर स्टेप दिया हुआ है। हैंडल्स की बात करें तो वो ऐसे देखने में मिलेंगे आपको क्रोम पे। और अगर हम बात करें साइड से तो कार काफ़ी लंबी होने की वजह से, क्योंकि इसका व्हील बेस बड़ा है तो ये कार काफ़ी लंबी लगती है। और अपने कंपटीशन में जो जैसे अगर आप बात करें टाटा सफारी तो उसके कंपैरिजन में इसकी टेल लैम्प थोड़े बड़े हैं, एलईडी लाइट्स हैं, थोड़ा सा बड़ा पीछे लुक दिया गया है बोल्डर उसको बनाने के लिए। फिर से यहाँ पे alcazar की बैजिंग दी हुई है। और पीछे की अगर हम बात करें तो हाई स्टॉप लैम्प दिया हुआ है, डीफॉगर दिया हुआ, वाइपर है, alcazar की बड़ी सी बैजिंग है, Hyundai का लोगो आता है। और अगर नीचे बात करें तो साइड में छोटा सा यहाँ पे एक signature की बैजिंग आती है जो बताता है कि ये सबसे Top Model है। पीछे रियर पार्किंग सेंसर दिए गए हैं, नीचे डुअल एग्जॉस्ट का सेटअप है, नीचे ही हमारी स्टेपनी लगी है। मोस्टली 7 Seater कार में स्टेपनी है उसको नीचे ही जाना होता है। अगर हम बात करें बूट स्पेस की तो इस सेगमेंट में अगर हम 7 Seater में बात करें तो अपने सेगमेंट में 180 लीटर का ये सबसे ज़्यादा मैसिव बूट स्पेस प्रोवाइड करती है। साइड में यहाँ पे लाइट दी हुई है, इस साइड पे आपके स्पीकर्स लगे हैं जो बोस के हैं। अगर हम बात करें तो नीचे यहाँ पे टूल सेटअप रखा हुआ है, आप देख सकते हैं स्टेपनी या बाकी सब चीज़ें यहाँ पे अंडर प्लेस्ड हैं जो अच्छे से कवर्ड होती है और कोई दिक्कत नहीं आती है। आप आराम से मिड साइज दो सूटकेस यहाँ पे रख सकते हैं जब 7 Seater ओपन हो। अगर इसकी बात करें कि 7 सीट को आपको अगर 4 सीट में कन्वर्ट करना है या पर्टिकुलर किसी एक सीट को, तो आप बस इस लैच को खींचें और इसको नीचे डाल देंगे तो ये 360 लीटर बन जाता है। तो देखिए अगर 7 Seater रखना है तो इसमें सिर्फ दो सूटकेस आते हैं। हाँ, अगर आप चार लोग बैठ के जाना चाहते हैं तो इसमें काफ़ी स्पेस है। अब बात करें टेल गेट बंद करने का कोई बटन नहीं है, आपको मैनुअली करना है। ये सीट अपने कंफर्ट के लिए जानी जाती है, अपने फीचर्स के लिए जानी जाती है। तो अगर हम बात करें तो ऐसा कुछ यहाँ पे शेड्स दिए गए हैं जो कंपनी फिटेड है। इसमें इस कार में पर्टिकुलर मैं बात करूँ कोई ऐसा चीज़ नहीं है जो बाहर से अभी तक लगवाई गई है। ब्लैक ग्रे के साथ ये जो रेड और ब्राउनिश का जो हमारा कॉम्बिनेशन है काफ़ी अच्छा लगता है। साइड में हमारे बॉटल रखने की काफ़ी अच्छी जगह है। लेदर की सीट्स हैं जो काफ़ी प्रीमियम लगती है। आप बैठेंगे आपको ये, क्योंकि एक 6 सीट वर्जन है तो आपको कैप्टन सीट मिलती है जो काफ़ी कंफर्टेबल है। आप लॉन्ग जर्नी बहुत आराम से कर सकते हैं इसमें। बीच में सेंटर कंसोल में आपको यहाँ पे एसी वेंट्स देखने को मिलेंगे। आपको नीचे एक चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा। आप उसके साथ अगर आप देख सकते हैं नीचे मोबाइल रखने की थोड़ी सी जगह है। अगर हम बात करें तो यहाँ पे कप होल्डर्स के साथ साथ यहाँ पे भी एक आपको वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन मिलता है जो काफ़ी कम कार में मिलता है। अंदर छोटी स्टोरेज जगह है और यहाँ पे एक हैंड रेस्ट है ताकि आप रख सकते हैं। छोटी सी एक आपको ट्रे मिलती है जिसमें आप अपना टैबलेट या कुछ भी है आप वहाँ पे रख सकते हैं। कुछ खाना पीना हो तो आप अपने कप प्लस इसको as a food tray use कर सकते हैं। सामने सामान रखने के लिए छोटी सी नेट भी दी हुई है। तो ये सब चीज़ें प्रैक्टिकलिटी को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं जो आजकल के कॉम्पिटिटिव कार में शायद इतना नहीं अवेलेबल है। ऊपर सारी लाइट्स एलईडी हैं, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है जो मतलब छोटी-छोटी चीज़ पे ध्यान दिया गया। पीछे की हम बात करें तो थर्ड सीट में आप यूएसबी चार्जिंग दो, आपको एसी वेंट्स की कंट्रोल, उसके साथ साथ आपको पीछे कप होल्डर सब कुछ मिलता है। अगर हम बात करें इसके केबिन की तो अंदर बैठते ही इसमें एक अच्छा सा प्रीमियम लुक आता है जो इस कार को मतलब एक कह सकते हैं कि प्रीमियम एसयूवी में कन्वर्ट करता है। अब बात करें तो इसका डिजिटल कंसोल सबसे अच्छा, अगर मैं देखिए स्टार्ट करके आपको दिखाता हूँ तो फुल्ली डिजिटल कंसोल अभी बहुत कम कार्स में आते हैं। अगर हम बात करें इस रेंज में तो एक्सयूवी सात सौ में आ रहा है, बाकी सब में कुछ डिजिटल कुछ आप कह सकते हैं कि एनालॉग होता है, लेकिन इसमें फुल्ली डिजिटल आपका मीटर है। ये थीम ऐसी है जो आपको लगेगा कि उसमें सुई दिख रही है। एसी वेंट्स काफ़ी अच्छे लगते हैं। एक डिसेंट साइज़ की आपको स्क्रीन दी गई है, नीचे आपके सारे बटन्स दिए गए हैं जिससे आप अपने रेडियो नेविगेशन सब कुछ कंट्रोल कर सकते हैं। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है, आप उसमें सारे बटन्स दिए गए हैं जिस तरीके से आप अपने rear defogger, fog, front fog, अपना सब कुछ सेटिंग्स आप देख सकते हैं। आपको 12 वोल्ट की चार्जिंग सॉकेट दी गई, यूएसबी पोर्ट्स दिए गए हैं और चार्जिंग का यहाँ पे काफ़ी कुछ है, एक वायरलेस चार्जर का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे आपके वेंटिलेटेड सीट का बटन मैं इसको ऑन करके आपको दिखा दूंगा एक भाई ये कैसे काम करता है। यहाँ पे 360 व्यू का लिए आपके लिए एक बटन दिया गया है। ऑटो आपकी जो इसमें ब्रेकिंग है, जो पार्क कह सकते हैं, वो आपकी ऑटो होल्ड होती है और उसका फ़ायदा ये होता है कि आपको कोई बटन या पुली खींच के आपको लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती अगर वो आपकी सेटिंग ऑन है। इसमें अब बात करें किया और अगर hyundai की, तो वो लोग कंपनी फिटेड इसमें एयर प्योरीफायर लगा के देते हैं जो आजकल की पोल्यूशन वाली ज़िंदगी में एक रिक्वायरमेंट हो गया है। तो वो सब चीज़ देखते हुए इस कार को काफ़ी अच्छा सा अंदर एक लुक आता है। हम बात करें अगर इसके फुल कंसोल की, इसके जो स्टेयरिंग को लेके उस पर जो कंट्रोल्स प्रोवाइड किए गए हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से कार को प्लेस किया गया है। मीटर में देख के आपको लगेगा कि हाँ मैंने 20-22 लाख रुपए अगर कहीं खर्च किए हैं तो वो काफ़ी अच्छा लगेगा। अगर मैं बात करूँ कॉस्ट की तो 24 लाख के अराउंड ये कार पड़ती है। सेंटर कंसोल पे अगर हम इस पर बात करें स्टीयरिंग पे, तो सारे जो यूज़फुल अगर आपके नेविगेशन के, आपके कॉल रिसीव वाले सारे बटन्स दिए गए हैं। सारी एलईडी लाइट्स हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया। काफ़ी बड़ी इसमें पैनोरामिक सनरूफ है जो अगर आप शीशा ओपन करते हैं तो भी आपको अच्छा लगेगा, अगर बंद भी है तो भी आपको उसमें काफ़ी अच्छा फील होगा। तो ये आजकल के बच्चों के लिए एक अच्छी मतलब खेलने की चीज़ बन गई है कि कार में बड़ा सनरूफ, तो वो डेफिनेटली इस कार में है। तो अगर हम बात करें अपने कॉम्पिटिटर में तो बाकी कार से इसकी अगर हम सफारी और इसकी कंपेयर करेंगे तो ऑलमोस्ट बराबर सी दोनों की होगी। बोस के यहाँ पे स्पीकर हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी मेरे को लगी देखने के, प्रीमियम अंदर जो टच आता है हर चीज़ पे वो आपको कहीं ना कहीं फील होगा कि आपको ये नहीं लगेगा कि कहीं पे हमारा कुछ गैप्स हैं या कुछ हैं, तो सब ओवरऑल काफ़ी अच्छे यहाँ पे कार को प्लेस किया गया है। अब अगर हम बात करें इसके सेंटर कंसोल पे तो देख सकते हैं कितना नीट एंड क्लीन और मतलब अच्छा लग रहा है। ऐसा नहीं कि प्लास्टिक का ज़्यादा यूज़ जैसे क्रेटा में होता था। इसका टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक बोथ आपका इसमें स्टीयरिंग एडजस्ट हो सकता है, आप अपने हिसाब से उसकी सिटिंग पोजीशन कर सकते हैं। आपकी जो ड्राइवर सीट है वो 8 वे इलेक्ट्रॉनिकली मतलब एडजस्ट हो सकती है। आप बात करें अगर उसके स्टीयरिंग को तो काफ़ी लाइट है और स्पोर्टी, मतलब इतनी बड़ी कार आपको लगेगा नहीं मैं चला रहा हूँ, बहुत मज़ा आएगा आपको इसको ड्राइव करने पे, चाहे आप प्लेन रोड पे चलाएं, माउंटेन्स पे चलाएं, काफ़ी अच्छा लगेगा। अगर आपको राइट साइड टर्न लेना, आप जैसे इंडिकेटर देते हैं इसमें राइट साइड का कैमरा ऑन हो जाता है और ये आपके जो आरपीएम मीटर है उसकी जगह पे कैमरा दिखता है ताकि आप राइट साइड में देख सकते हो। तो ये सारे फीचर्स की बात करें तो काफ़ी अच्छा इसमें एक ओवरऑल पैकेज मिलता है। जी हाँ, अगर 24 लाख खर्च किए हैं तो उसके लाइक आपको उसमें सारे फीचर्स ये लोग दे रहे हैं, क्योंकि आजकल की एक रिक्वायरमेंट बन गई है कि मेरे को अपना कंसोल काफ़ी प्यारा लग रहा है। देख सकते हैं थोड़ा टाइम के साथ साथ इसके जो डिजिटल चीज़ें हैं उन पर काफ़ी काम किया गया है। अब आप देख सकते हैं अगर हम इसको चेंज करते हैं इसके थीम को, ये जो डिजिटल मैंने बोला कि स्पोर्ट्स मोड पे डालते हैं तो इसके अंदर की थीम्स थोड़ी चेंज हो जाती हैं। तो ये सब चीज़ एक वाव वाली फीलिंग लोगों को लेके आती है। अगर हम बात करें इसके ड्राइव ट्रैक्शन कंट्रोल को इकोनॉमी में कर रहे हैं, स्पोर्ट्स पे कर रहे हैं, कंफर्ट पे कर रहे हैं, तो उस हिसाब से कार के एवरेज पे भी थोड़ा सा इफेक्ट पड़ता है। बट या आप अपनी कार को एंजॉय कर सकते हैं, आप जो इंजन है उसको फुल यूटिलाइज कर सकते हैं। तो ऐसा कुछ हमारा इसका ये कंसोल अंदर देखने का लगता है, जो कह सकते हैं कॉकपिट टाइप का। अगर देख सकते हैं मैंने राइट क्लिक किया तो राइट साइड का हमारा यहाँ पे अंदर कैमरा ऑन हो गया। अगर लेफ्ट साइड हो गया तो मेरे को लेफ्ट साइड का, ये बेसिकली क्या आपके साइड जो ओ आर वी एम्स है उसके नीचे जो कैमरा है वो ऑन हो जाते हैं और आपको अंदर दिखाता है, ताकि आपको अगर कहीं टाइट जगह पे आप पार्क कर रहे हो तो आप लेफ्ट राइट देख सको। अब बात करते हैं इसकी वेंटिलेट सीट, तो इसमें अच्छा क्या है कि आप इसको स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी कार्स में वेंटिलेट सीट्स आती हैं बट वो सीट कंट्रोल नहीं हो सकती, आप दोनों को इंडिपेंडेंटली स्टार्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो मैंने व्यू वाला बटन दिखाया था उससे क्या होता है, आप लाइव अपना कार को देख सकते हैं चलाते हुए में भी। आप बैक साइड पे चाहते हैं कि मैं पीछे की साइड देखता रहूँ, मेरी कार चलती रहे, आप वो भी सब कर सकते हैं। 360 डिग्री कैमरा देख सकते हैं, अपने लेफ्ट साइड पे देखना है, राइट साइड पे देखना है, दोनों को एक साथ में देखना है, तो आप वो सब चीज़ें कर सकते हैं। तो ये एक तरीके से कह सकते हैं किसी को गिमिक भी लगेगा कि ये चीज़ें इतना यूज़फुल नहीं है, लेकिन जिसको अगर पार्किंग का इशू होता है, जो छोटी जगह पर जाता है, जिसको शायद ये सब दिक्कतें आती थी कि उतर के उसको कार पार्क करने देखना पड़ेगा, तो वो सब चीज़ों में ये कार काफ़ी बेनिफिट होने वाली है। लोगों को साइड में पार्क करते में कभी कभार टायर फट जाते हैं क्योंकि वो सरिये या किसी पे लगा देते हैं, वो सब चीज़ें इसमें काफ़ी अच्छी लगेगी। पेडल शिफ्टर है तो इंजन आप इंजॉय कर सकते हैं इसमें। अब हम बात करें तो 1.5 लीटर का हमारा ये डीजल इंजन है जो अराउंड 115 bhp की पावर जनरेट करता है। तो अगर बात करें तो इंजन वाइज थोड़ा सा मुझे लगा कि ये और बेटर होना चाहिए था। डीजल इंजन अपने कॉम्पिटिटर अगर हम बात करें टाटा सफारी या हैरियर से तो थोड़ा सा लैग करता है, बट पेट्रोल इंजन इसमें एक 2000 सीसी का है जो काफ़ी अच्छा है। सी आर डी सिक्सटीन वाला इनका ये हमारा इंजन है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। ऐसे ही हम आपको एक इसका ड्राइविंग एक्सपीरियंस और शेयर करने वाले हैं जल्दी से, तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें।